City Ki Rasoi में आज की हमारी Recipe है अलसी की पिन्नी। मैं हूं सीमा सोनी, मेरे साथ है शेफ अंजना जोशी और शेफ गौरव। तो हम शुरुआत करेंगे पिन्नी बनाने की।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
सबसे पहले पिन्नी बनाने लगे हैं तो उसके लिए हमें सबसे पहले गुड़ की चाशनी चाहिए। तो सबसे पहले हम गुड़ की चाशनी रेडी करेंगे।
तो हमने ये जो गुड़ इसको तोड़ लिया पहले अच्छे से।
हाँ, थोड़ा सा तोड़ लिया। मीठा जितना आप पसंद करें, ज़्यादा खाते हैं तो ज़्यादा, अगर कम खाते हैं तो कम।
इसमें वैसे आप शक्कर भी यूज़ कर सकते हैं और चीनी भी यूज़ कर सकते हैं। कोई भी मेथड जो आपको अच्छा लगे वो आप यूज़ कर सकते हैं।
अब इसमें
अब इसमें डालेंगे सौंफ।
थोड़े से सौंफ स्वाद के लिए।
सौंफ,
बिल्कुल
इसको थोड़ा टाइम लगेगा क्या?
बिल्कुल बिल्कुल लगेगा।
बिल्कुल लगेगा,
तब तक हम मिक्स कर लेते हैं ना, ऐसा कुछ कर लें।
हाँ जी, बिल्कुल।
है ना?
बिल्कुल,
साथ के साथ जब तक चाशनी रेडी हो रही है इसका, तो हम ये एक कप आटा इसे हमने रोस्ट किया हुआ है,
जो कि भुना हुआ है,
ये भुना हुआ आटा है।
रोस्ट किया हुआ है, भुना हुआ है।
भुना हुआ आटा है। तभी आप इसका कलर देखेंगे ना, कलर थोड़ा सा हल्का सा
हाँ,
और ये हमने लिया अलसी पिसी हुई। वैसे अलसी इस तरह की होगी, इसे हमने भून के ये पीस लिया है।
इसको भी भुना और फिर इसको पीस लिया।
पीस।
इस
भुना आटा, भुनी अलसी और
अलसी से अगर 200 ग्राम हम अलसी ले रहे हैं तो हमारा 300 से 350 ग्राम आटा होना चाहिए।
अलसी के बहुत सारे फ़ायदे भी होते हैं। एक तो ये गर्मी देती है आपको, बहुत अच्छे से गर्म रखती है आपके, क्योंकि सर्दियों में ही खाते हैं तो सर्दियों के अंदर गर्मी पैदा करती है आपको। और अच्छे तरीके से इसको और करा जाए तो इसका पानी भी आप पी सकते हैं सुबह सुबह उठ के, जो आपके फैट्स को भी बर्न करेगा।
अलसी का पानी।
अलसी का पानी।
तो ये साथ साथ में अंजना जी फ़ायदा करती हैं सबका, साथ में टिप्स बता के।
बिल्कुल। अब मैं शुरू कर दूंगा।
<laughs> अलसी का पानी।
बिल्कुल।
तो अलसी को भिगो के रखना है रात को पानी में और सुबह वो पानी पीना है।
और रात को भिगो के, हाँ, सुबह पीना है।
मैं भी ट्राई कर लेती हूँ।
तो मैम साथ साथ में ये भी बता दीजिए कि बॉयल करना है कि इसको।
और उसमें ये है कि रोज़ रोज़ नहीं पीना है आपको, रोज़ नहीं पीना है, क्योंकि वो बॉडी के अंदर फिर नहीं तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाता है।
हम्म।
It's like a detoxification.
हम्म।
और कभी ऐसा लगता है ना आपको कि आपने बहुत ज़्यादा हैवी खाया हुआ है कहीं पर जाकर, तो वो धनिया होता है जो हमारा कोरिएंडर सीड्स होते हैं, आप उसको पानी में रात को भिगो के रखिए और उसको बॉईल नहीं करना है, उसको पी लीजिए।
हम्म। हम्म। अच्छा,
और अगर पेट को साफ और अच्छे तरीके से करना है तो आपका जीरा होता है, जीरे को आप पानी में भिगो के रखिए और सुबह सुबह पी लीजिए।
पी ली। तो कितने सारे फायदे।
तो मैम जो अलसी का पानी है वो हमने बॉयल करके नहीं,
नहीं, बॉईल नहीं करना है उसको, ऐसे ही सिंपली सिर्फ डिप करके रखना है।
शेफ को भी पीना है।
बिल्कुल हम भी स्लिम हो जाएंगे।
कहाँ चलें?
तो लीजिए, गुड़ की चाशनी रेडी हो चुकी है, ये एक तार की चाशनी रेडी है, ये देखिए।
हम्म।
अब हम क्या करेंगे, जो आटा और अलसी है इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। और ये काम हम सीमा जी,
मुझसे करवाते हैं सारे काम। देखिए,
तो अब हम जैसे जैसे ये मिक्स करते जाएंगे साथ साथ मैं इसमें ये जो गुड़ की चाशनी है ये ऐड करता जाऊंगा। पहले हम इसे एक बर्तन में निकाल लेते हैं।
मतलब मेरा काम अभी ख़त्म नहीं हुआ।
नहीं ख़त्म हुआ जी, अब इसे मिक्स करते रहें।
गुड़ उसमें एक बाइंडिंग एजेंट का भी काम करेगा, जो उसको बांधता चला जाएगा।
हम्म। और डालें इसमें?
इसे पंजीरी की तरह भी बना सकते हैं,
हम्म।
मगर उसमें जैसे कि मैम ने बताया शक्कर ऐड कर दें, उसमें चाशनी नहीं जाएगी। तो जैसे ही इसमें हमने गुड़ की चाशनी ऐड किया, इसे हल्का गरम गरम पे ही बनाएं, क्योंकि ठंडा होने पे जम जाएगा। लड्डू की शेप या पिन्नी की शेप ऐसे करके इसे ऐसे भी कर सकते हैं और लड्डू की शेप भी दे सकते
हम्म।
कुछ वैसे वाले बना देते हैं,
हैं। अब तो ठीक है, अब तो अब हम
बना सकते
अब क्योंकि ये थोड़ा कम गरम है तो अब हम
चाहेंगे लड्डू की शेप।
भी इसको बना सकते हैं।
सकते हैं।
अंजना जी आप भी बनाइए ना।
हाँ जी, हाँ जी। गौरव ने पहले टेस्ट करके बताया ना कि कितना गर्म है।
हाँ।
अगर आप चाहें तो इसके ऊपर नारियल का बुरादा, बादाम या कोई भी ड्राई फ्रूट्स लगा सकते हैं, जो कि अभी हम लगाएंगे।
अगर आप चाहें तो, अगर आप चाहें तो वैसे भी खा सकते हैं, है ना?
बिल्कुल
तो जब इसको खाते हैं पिन्नी को, तो क्या इसको थोड़ा गर्म करते हैं या ऐसे ही खाते हैं?
ऐसे ही गरम गरम दूध के साथ सुबह उठ के हमारी दादी, हमारी नानी हमें सुबह उठ के एक गिलास दूध साथ में एक पिन्नी।
ऐसे ही।
ज़रूर दे दी थी।
आपने बहुत अच्छी सिखाई है शेफ पिन्नी बनानी, और मैंने सीख भी ली है। पर नहीं, मैं यही बोलने वाली थी, पर आप एक डिब्बा बना के भेज देना।
और आज शाम को ये जाके ट्राई करेंगे।
ठीक है जी। ऐसे।
City Ki Rasoi में आज हमने सीखा है अलसी के लड्डू।
और ये अलसी के लड्डू के लिए मैं अगर आपको बताना चाहूँगी कि आप इसका बिज़नेस भी स्टार्ट कर सकते हो। एक छोटे से घर के अंदर ही एंटरप्रेन्योरशिप के ऊपर जा सकते हो। जो लेडीज़ हैं या गर्ल्स हैं जिनको बहुत इच्छा है कि यार हम हाउसवाइफ हैं और हम कुछ करना चाहते हैं, तो वो ये आप काम स्टार्ट कर दीजिए। और ये मार्केट के अंदर जो 60 रुपीज़ का हमारा सामान लगा है, ये करीबन 300 350 रुपये पर केजी के हिसाब से मिलता है। तो आप शुरू करिए अपना काम।
City Ki Rasoi में ऐसी बहुत सारी रेसिपीज़ हम सिखाते रहते हैं। अगर आप भी सीखना चाहते हैं कोई Recipe तो हमारे कमेंट बॉक्स में जाइए और अपनी Recipe का नाम लिखिए। और हमारे YouTube channel city की रसोई पे आप हमारी और रेसिपीज़ भी देख सकते हैं।
नमस्कार।
Radio City.